Hello friends, this is Rohit Gupta, welcome to my channel Crack Competition. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं new various group C post के बारे में। कंटेनमेंट बोर्ड थॉमस माउंट आपकी कम पल्लवरम में आपकी भर्ती रखी गई है, जो कि चेन्नई में आपकी जॉब लोकेशन रखी गई है। रिक्रूटमेंट नोटिस आउट हो चुका है, Ministry of defence की भर्ती है। सारी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से भर्ती के लिए आवेदन देने हैं, किस किस पोस्ट पर कितनी वैकेंसीज हैं, start date, last date, qualifications क्या रखी गई है, number of vacancies category wise कितनी है। तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को क्या करना है, संपूर्ण देखना है, कंप्लीट देखना है सारी इन्फॉर्मेशन के लिए। और चलते हैं अपनी नोटिफिकेशन की ओर डिटेल में। कंटेनमेंट बोर्ड जो कि आप देख सकते हो, स्टीवन थॉमस माउंट कम पल्लवरम में आपकी रिक्रूटमेंट रखी गई है, जो कि चेन्नई में आपकी जॉब लोकेशन है। रिक्रूटमेंट नोटिस आउट हो चुका है। इसके लिए आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन देने हैं, जिसमें आपकी पोस्ट वाइज अगर मैं बात करूं तो ldc की पोस्ट है। और अगर आप 10th पास हो, 12th पास हो या फिर ग्रेजुएट कैंडिडेट हो तो आप सभी के लिए अच्छी अच्छी रिक्रूटमेंट हमारा चैनल डेली बेसिस पे कवर करता है। तो आपको सिर्फ एक चीज़ करनी है, चैनल को Subscribe कर देना, जिससे कि डेली बेसिस पे अपडेट आपको वैकेंसीज़ की मिलती रहे। और WhatsApp Telegram group पर भी ज्वाइन हो जाना, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। एंड शेयर जरूर करना अपने किसी एक खास दोस्त के साथ। बाकी ऑफलाइन और ऑनलाइन की जो हमारा चैनल है डेली बेसिस पे अच्छी अच्छी रिक्रूटमेंट कवर करता है, जो काफ़ी कम कैंडिडेट को पता होती है। स्पेशली ऐसी वैकेंसी जो काफ़ी लोगों तक नहीं पता चल पाती, तो वो हमारा टारगेट यही रहता है कि वो वैकेंसीज आप सभी तक पहुँचाना। लेवल 8 की सैलरी है, ldc की पोस्ट है। आप देख सकते हो, मैं टोटल पोस्ट बताऊंगा, कैटेगरी वाइज आपको चेक कर सकते हो अपने सेक्शन के अनुसार। डिग्री होनी चाहिए आपके पास बैचलर डिग्री, और आपके पास as a must have passed a government technical examination in typewriting, तो जो कि लोअर डिवीजन ग्रेड का पोस्ट का होता है ना, उसका आपके पास सर्टिफिकेट या फिर टाइप राइटिंग का आपने पास कर रखा हो examination, then you can apply for the post of LDC level 8 की सैलरी है। सेकेंडरी ग्रेड assistant teacher की लेवल 10 की सैलरी है। 4 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट है। 12वीं पास के साथ साथ टीचर एलिजिबिलिटी का टेस्ट TET आपने पास कर रखा हो और 2 साल का डिप्लोमा होना चाहिए एलिमेंट्री एजुकेशन का। नेक्स्ट है plumber की लेवल 8 की सैलरी है, एक ही पोस्ट है। ITI आपके पास होना चाहिए, गवर्नमेंट इंटर्नशिप्स अप्रेंटिसशिप आपने कर रखी हो, और कम से कम at least must have experience of not 5 years in plumber, कम से कम 5 साल का एक्सपीरियंस तो होना चाहिए सारी काम जानने के लिए। मैसन की पोस्ट है, लेवल 8 की सैलरी है, एक ही पोस्ट पर रिक्रूटमेंट है। ITI पास, अप्रेंटिस आपने कर रखा हो, 5 साल का काम आना चाहिए। इलेक्ट्रिकल हेल्पर लेवल 5 की सैलरी, एक ही पोस्ट है, 10वीं पास या फिर ITI पास आपने कर रखी है। इलेक्ट्रीशियन या फिर वायरमैन की पोस्ट में आपके पास अप्रेंटिस ट्रेनिंगशिप आपने कर रखी है, 1 साल का एक्सपीरियंस वगैरह भी है, तो आप इस भर्ती के लिए आवेदन दे सकते हैं। midwife की लेवल 8 की सैलरी है, एक ही पोस्ट है। ANM auxiliary nursing midwifery का आपने कोर्स वगैरह करा हो और आप रजिस्टर्ड होना चाहिए the state council medical research में, then you can apply for this post. Nursing orderly की पोस्ट है, लेवल 2 की सैलरी, एक ही पोस्ट है। SLC मतलब आपने 10th पास कर रखी हो, साथ ही आपके पास should have certificate of having successfully completed training course, जो कि नर्सिंग असिस्टेंट का जो कोर्स होता है आपने सक्सेसफुली कंप्लीट कर रखा हो किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से, तभी आप इस भर्ती के लिए एप्लीकेशन दे सकते हो।
ayah की पोस्ट है, लेवल 1 की सैलरी, 2 पोस्ट है। 8वीं पास मांगा गया है, 8वीं पास या फिर फेल होगा तो भी चलेगा, लेकिन आप इस भर्ती के लिए आवेदन दे सकते हैं। ये क्या है, latchi की पोस्ट है, लेवल 1 की सैलरी है, 8वीं पास या फिर फेल भी कैंडिडेट आवेदन दे सकते हैं। वॉचमैन की लेवल 1 की सैलरी है, 5 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट है, 8वीं पास या फिर फेल भी कैंडिडेट आवेदन दे सकते हैं और 8वीं पास या फेल कैंडिडेट दे सकते हैं। सफाई वाला के लिए 10 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट है। तो ये सभी पोस्ट मैंने आपको बताई। तो ये जो सभी पोस्ट की जो भर्ती निकली हुई है ये कहाँ पर निकली हुई है? Cantonment board Stephen Thomas Mount cum Pallavram Chennai में आपकी भर्ती है, जो कि नॉर्थ परेड रोड। आपकी रिक्रूटमेंट नोटिस आउट हो चुका है। ऑफलाइन आवेदन देना है इस भर्ती के लिए, ऑफलाइन आवेदन देना है, जो कि आपको फॉर्म की PDF आपको फिलअप करके प्रिंट आउट निकल के सेंड करनी होगी। अपने डॉक्यूमेंट्स को अटैच करके आपको गिवन एड्रेस होगा उसको पहुंचाना होगा समय से पहले, अंतिम तिथि से पहले पहले। एज लिमिट की मैं बात करूं, जनरल और EWS के लिए 21 से 30 साल, OBC वालों के लिए 21 से 33 साल, SC ST वालों के लिए 21 से 35 साल। तो ये आपकी मैंने आपकी एज लिमिट बता दी। तो जो भी इंटरेस्टेड है, एलिजिबल है, अप्लाई करना चाहता है इस भर्ती के लिए आवेदन दे सकता है। इंस्ट्रक्शंस मैं आपको बताऊंगा। Last date of offline application इस 15 फरवरी 2023 6:15 तक। आपके जो भी फॉर्म वगैरह स्वीकार किए जाएंगे कब तक? 15 फरवरी तक ही स्वीकार किए जाएंगे। आपको जो मेन एनवलप होगा ना उस पर आपको इस तरीके से लिखना होगा, application for the post of, जिस भी पोस्ट के लिए एप्लीकेशन दोगे उसका नाम और जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो, अगर जनरल से तो UR लिखोगे, ऐसे ही आपको जिस भी कैटेगरी से हो तो आप उसका नाम लिखोगे। एप्लीकेशन फॉर्म की जो फी अपने मेन एनवलप होगा। और डिमांड ड्राफ्ट आपका 500 रुपये का डिमांड ड्राफ्ट लगने वाला है, जो कि आपको किसके नाम पर निकलवाना पड़ेगा? Chief executive officer cantonment board payable at Chennai, इसके नाम पे आपको 500 रुपये का डिमांड ड्राफ्ट निकलवाना पड़ेगा। बाकी जैसा कि देख सकते हो, the applicant belonging to SC ST या फिर डिफरेंटली एबल या फिर women transgender are exempted from the payment of fees. तो कुल मिला के मैं बात करूँ 500 रुपये की फ़ीस जो जब डिमांड ड्राफ्ट होगा जनरल EWS and OBC वालों को निकलवाना पड़ेगा 500 रुपये का। बाकी वुमेन SC ST से बिलोंग करती हैं उनके लिए कोई फीस नहीं लगने वाली, फ्री ऑफ कॉस्ट एप्लीकेशन दे सकते हैं। ऑफलाइन आवेदन देना है आपको, फॉर्म वगैरह फिल करके सेंड कर देना होगा आपको कंटेंट बोर्ड चेन्नई में। तो ये सारी जानकारी मैंने आपको दी। वेबसाइट है कि stm.cant.gov.in ये वेबसाइट है। इस वेबसाइट पे इसकी जो नोटिफिकेशन की PDF और फॉर्म वगैरह एवरीथिंग यहाँ पर आपको मिल जाएगी। मैं लिंक दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से इसकी चेकआउट कर सकते हैं। बाकी इसकी अप्लाई प्रोसेस की अगर आपको वीडियो चाहिए, इसके रिलेटेड अदर इन्फॉर्मेशन चाहिए, किसी भी पोस्ट रिलेटेड, जिस भी पोस्ट की आप तैयारी करते हो, आपको अच्छी अच्छी रिक्रूटमेंट हमारा चैनल कवर करा के देता रहता है डेली बेसिस पे। तो आपको सिर्फ एक ही चीज़ करनी है, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब एंड सब्सक्राइब, और शेयर जरूर करा करें किसी एक खास दोस्त के साथ। और लाइक तो करते ही नहीं है वीडियो को, जिससे कि हम आपके लिए अच्छी अच्छी बेस्ट वैकेंसीज के अपडेट डेली बेसिस पे लाते रहें। तो आशा करता हूँ सभी की जानकारी संतुष्ट हो चुकी होगी। कोई क्वेरी हो कमेंट बॉक्स में पूछ सकता है। साथ ही WhatsApp Telegram group पर अभी भी ज्वाइन नहीं हुए हैं तो ज्वाइन हो जाना, आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है यहाँ पर। And thanks for watching this video.